नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। एक बार फिर से Madhya Pradesh में सख्ती बढ़ने लगी है। ये सख्ती CORONA के नए वेरिएंट को देखते हुए और बढ़ते मामलों को देखते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बढ़ा रहे हैं। Madhya Pradesh में राजधानी भोपाल, इंदौर तमाम जगहों पर जिस तरीके से केस सामने आ रहे हैं, पहले के मुकाबले जब CORONA संक्रमण थमा हुआ था उसके मुकाबले अब जिस तरीके से केस निकलकर सामने आ रहे हैं, नए वेरिएंट का खतरा नजर आ रहा है। इसको लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आपात बैठक बुलाई और इसमें मास्क लगाने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने, साथ ही CORONA टेस्ट बढ़ाने, जरूरत पड़ने पर छोटे कंटेनमेंट जोन बनाने की भी अपील की है मुख्यमंत्री ने। अभी तक जहां पर यह था कि मास्क लगाना अनिवार्य है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर करें और वो तमाम गाइडलाइन पालन, गाइडलाइन का पालन करें जिससे संक्रमण से बच सकते हैं। इस बीच छोटे कंटेनमेंट जोन बनाने के भी निर्देश मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दिए हैं ताकि संक्रमण जो है वो अपनी रफ्तार तेज ना कर सके। अस्पतालों में बेड और दवाई की उपलब्ध उपलब्धता रखने को भी मुख्यमंत्री ने कहा है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि वो खुद भी सड़क पर उतरेंगे और लोगों को मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने को लेकर जागरूक करेंगे। अगर Madhya Pradesh में CORONA के आंकड़ों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा 14 संक्रमित मरीज भोपाल में मिले हैं। इंदौर में ये आंकड़ा 5 है और जबलपुर में एक। एक दिन पहले छोटे शहरों में भी केस सामने आए हैं और इसके बाद यह मीटिंग बुलाने का फैसला लिया गया है। क्योंकि अभी तक केसेस जो सामने आ रहे थे वो बड़े शहरों में और वो, वो केस इतने ज़्यादा नहीं थे, लेकिन अब केसेस बढ़ने लगे। अकेले भोपाल राजधानी में ही 14 मामले सामने आए हैं CORONA संक्रमित मरीजों की। तो इसको देखते हुए और छोटे शहरों में भी केस सामने आए, इसको देखते हुए मुख्यमंत्री ने आपात बैठक बुलाई और जरूरी दिशा निर्देश दिए हैं। प्रदेश में पिछले 14 दिन में CORONA के एक सौ नवासी केस मिल चुके हैं। भोपाल और इंदौर CORONA के हॉटस्पॉट बन चुके हैं और महाराष्ट्र में 28 नवंबर को 526 केस मिले थे। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन का केस मिलने का अलर्ट भी जारी किया गया है। देखिए, अन्य राज्यों से, क्योंकि अब कहीं भी प्रतिबंध नहीं है आवागमन का, अन्य राज्यों से लोग आ रहे हैं और तमाम चीजें हो रही हैं। इस बीच अब Madhya Pradesh में भी खतरा बढ़ने की संभावना है क्योंकि अन्य राज्यों से लोगों का आवागमन Madhya Pradesh में बना रहता है। इसको देखते हुए अब निगरानी रखने की बात कही गई है। इन्हीं मुद्दों को लेकर सीएम शिवराज सिंह चौहान ने आज ये मीटिंग बुलाई। सीएम ने प्रदेश में CORONA की टेस्टिंग को बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। अभी रोज एवरेज तिरपन हजार टेस्ट हो रहे हैं और इसे बढ़ाकर सत्तर हजार करने का टारगेट मुख्यमंत्री ने रखा है। इंदौर में सेकेंड वेव के टाइम 9 से दस हजार टेस्ट रोजाना हो रहे थे, जो घटकर लगभग साढ़े पांच हजार हो गए और यही स्थिति लगभग भोपाल की भी है।
तो अब टेस्ट बढ़ाने के भी निर्देश दिए हैं। कंटेनमेंट जोन की बात मैंने की तो प्रदेश में फिर से कंटेनमेंट जोन बनाने के निर्देश भी दिए हैं मुख्यमंत्री ने। सीएम ने कहा है कि अगर ज़रूरत पड़े तो छोटे कंटेनमेंट जोन भी बनाए जाएं ताकि संक्रमण का खतरा न रहे। पिछले 10 दिनों में भोपाल में कोरोना के सबसे ज़्यादा केस मिले हैं। राजधानी भोपाल यहाँ पर फिर से संक्रमण बढ़ रहा है और पहले भी देखें, अगर हम पिछले रिकॉर्ड देखें तो तब भी भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर ये ऐसे शहर हैं जहां पर संक्रमण बहुत तेजी से फैलता गया है और अभी फिर से जो केसेस बढ़ रहे हैं इनमें भोपाल में पिछले 10 दिनों में सबसे ज़्यादा केस सामने आए हैं। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए सीएम ने ज़्यादा फोकस यहां पर रखने के लिए कहा है। उन्होंने भोपाल एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन पर कोरोना जांच शुरू करने के निर्देश दिए हैं। काटजू अस्पताल सहित अन्य अस्पतालों का चयनित, उनको चयन किया गया है। अस्पतालों में कोरोना से संबंधित सभी आवश्यक दवाइयाँ, मशीन, उपकरण, इन तमाम चीज़ों को चेक करने के भी निर्देश दिए हैं। यानी सरकार अपनी तरफ से तमाम इंतजाम पुख्ता कर रही है और अब धीरे-धीरे करके कड़ाई बढ़ रही है और सरकार यह अपील कर रही है कि मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और गाइडलाइन का पालन ज़रूर करें, लापरवाही बिल्कुल ना करें, क्योंकि हमारी एक लापरवाही हम पर ही भारी पड़ सकती है और Madhya Pradesh में संक्रमण को बढ़ावा दे सकती है। तो इसलिए सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।